हेलो एवरीवन, LearnAbility में आप सभी का स्वागत है। हम फिर से एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं और आज का जो वीडियो है वो General Science के रिलेटेड है और ये Part 2 वीडियो है। इससे पहले हमने Part 1 एक वीडियो अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके वो वीडियो देख लीजिएगा। तो जैसे कि हमने General Science Part 1 में जो करवाया था वही इस वीडियो में भी करवाएंगे। क्वेश्चन सिर्फ सॉल्व नहीं करवाएंगे, एक ऑप्शन जो करेक्ट है वो तो आपको पता चलेगा ही, और साथ ही साथ तीनों जो बाकी ऑप्शंस हैं उसको भी सॉल्व करेंगे और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी हम आपको देंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले LIKE, SHARE और SCRIBE जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट किया जाए। पहला question, table salt gets moist during rainy season because of sodium chloride is hygroscopic, sodium chloride is deliquescent, sodium chloride contains some quantity of sodium iodide, या फिर sodium chloride contains hygroscopic impurities like magnesium chloride. तो सोचिए क्या आंसर होगा। Table salt gets moist during rainy season, गीला हो जाता है बारिश के समय, बारिश का जब सीजन आता है तो वो गीला हो जाता है। इसका रीजन क्या है? इसका आंसर होगा option D, sodium chloride contains hygroscopic impurities like magnesium chloride. ठीक है, तो चलिए इसको थोड़ा डिटेल्स में जान लेते हैं। Because of hygroscopic nature of the salt it become wet in rainy season as the salt absorb moisture from the environment. तो क्या है, रेनी सीजन के वक्त जो सॉल्ट है वो ड्यू टू हाइग्रोस्कोपिक नेचर वो एनवायरनमेंट से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है, इसी की वजह से जो, अम, नमक है वो गीला हो जाता है। ठीक है, अब इतना तो समझ में आ गया, इसका रीजन भी पता चल गया, आंसर भी पता चल गया। अब बात आती है कि हाइग्रोस्कोपिक का मतलब क्या है और डेलिक्वेसेंट इसका मतलब क्या है। दोस्तों ये प्रॉब्लम है कि लोग, अ, पढ़ तो लेते हैं बहुत, जो नॉन साइंस वाले हैं वो बहुत याद रख लेते हैं, याद कर लेते हैं, वो रट्टा, रट्टा मार लेते हैं, लेकिन जो डेफिनेशंस हैं उनको जानना बहुत ज़रूरी है। तो हमारी यही कोशिश रहेगी कि हर एक वीडियो में जो जो, अ, ऐसे कुछ डेफिनेशंस हैं जो आपको पता नहीं है तो उसको आपको एक बार एक्सप्लेन कर देना। ठीक है, तो इसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे, हाइग्रोस्कोपिक और डेलिक्वेसेंट को भी। ठीक है, तो चलिए इन दोनों को पहले जान लेते हैं।
Deliquescence, the process by which substance absorb moisture from the atmospheric atmosphere until it dissolve in the absorbed waters and forms a solution. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सॉल्यूशन, ये याद रखिएगा। तो डेलिक्वेशन क्या है, सेम प्रोसेस है, इसमें भी ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है, और फिर उसको क्या करता है, उसको सॉल्यूशन में कन्वर्ट कर देता है। सेम प्रोसेस। हाइग्रोस्कोप क्या है, this is a process, sorry, this is when substances absorb water from air but not enough to form solution, not enough to form solution. Example of such substances include CaO, NNO3, NaCl, sucrose and CuO. तो डेलिक्वेशन क्या है, ये एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है और उसको सॉल्यूशन में कन्वर्ट कर देता है। हाइग्रोस्कोप में भी सेम प्रोसेस है, वो भी मॉइस्चर से, सॉरी, एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है लेकिन सॉल्यूशन फॉर्म नहीं करता है। तो मेन डिफरेंस यही है कि एक सॉल्यूशन फॉर्मेशन में सॉल्यूशन फॉर्म कर देता है और एक नहीं करता है, ठीक है। तो इतना ही था, ये आपको याद रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। क्या पता कोई डेलिक्वेशन से कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको ये याद रखना होगा। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। Which of the following is a large spectrum antibiotic? Large spectrum antibiotic. Option A paracetamol, option B penicillin, option C ampicillin या फिर ऑप्शन डी क्लोरैम्फेनिकॉल। सोचिए क्या होगा आंसर। इसका आंसर होगा ampicillin, option C ampicillin. Paracetamol वैसे भी एक एंटीबायोटिक है, बाकी सभी आप देख रहे हैं, लेकिन लार्ज स्पेक्ट्रम जो एंटीबायोटिक है वो है एम्पीसिलिन, ठीक है। चलिए इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। एंटीबायोटिक्स क्या है? Antibiotics are medicine that treat infections by killing bacteria, ठीक है। एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया वायरसेस मार देता है, ठीक है, उनको किल करता है, उनको खत्म करता है। और एंटीबायोटिक क्या है? Antibiotic is a drug use to prevent fever while analgesic is a drug use to relieve pain, ठीक है। तो एंटीबायोटिक क्या करता है? फीवर प्रिवेंट करता है और एनाल्जेसिक जो है वो है रिलीफ पेन, पेन रिलीवर है। तो आपको ये एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक या एनाल्जेसिक, इन तीनों के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। पिछले मैंने एक वीडियो में भी इसी तीनों के बारे में मैंने एक बार डिटेल में क्वेश्चन भी था, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी है उसमें, और मैंने उसको सॉल्व किया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो जाके वो देख लीजिए। तो ये तीनों याद रखिएगा, एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक और एनाल्जेसिक्स, ठीक है। Which of the following states maximum iron ore is formed? Sorry, found. Option A FeCO3, Fe2O3, Fe3O4 या फिर FeS2। तो कौन से स्टेट में मैक्सिमम आयरन ओर मिलता है, बताइए क्या होगा आंसर। इसका आंसर होगा option B, option B Fe2O3, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं, इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। इसमें मैंने थोड़ा ज्योग्राफी का एक पोर्शन ऐड किया है इसी के रिलेटेड, आयरन ओर के रिलेटेड। तो Karnataka is the largest producer and accounts for nearly one fourth of the total iron ore produced in India. उसके साथ साथ छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, झारखंड, उड़ीसा, गोवा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, Kerala, Rajasthan and Tamil Nadu are the principal Indian producer of iron ore. ठीक है, तो Karnataka is the largest producer. Australia and Brazil are the among are among the world largest iron ore mine producer. अगर वर्ल्ड में बोला जाए तो फिर ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील, और इंडिया में अगर कहा जाए कौन सा स्टेट है वो है कर्नाटका, लेकिन वो इन बाकी स्टेट्स में मिलते हैं। ठीक है, लेकिन Karnataka is the largest producer. ठीक है, तो थोड़ा साइंस के, अ, क्वेश्चन में मैंने थोड़ा ज्योग्राफी ऐड कर दिया है, अ, अगर आपको पसंद आए तो बताइएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। Our bones and teeth are generally made of tricalcium phosphate, fluorapatite, chlorapatite या फिर हाइड्रोलिथ। सोचिए क्या आंसर होगा। Our bones and teeth are made up of, answer होगा ऑप्शन ए ट्राइकैल्शियम फॉस्फेट। ठीक है, Angora wool is extracted from rabbit, sheep, fox या फिर गोट। आंसर क्या है बताइए, सोचिए क्या आंसर होगा। इसका आंसर है ऑप्शन ए रैबिट। तो से एंगोरा वूल जो है ये पहले ग्रुप, अ, आरआरसी ग्रुप डी के, अ, क्वेश्चन है, तो आपको याद रखिएगा इसको। अ, एक रैबिट इसका सही आंसर है। ठीक है, बहुत लोगों ने उसमें सीप किया था, किसी कईयों ने उसको गोट भी किया था, लेकिन ये कोई भी नहीं होगा, इसका आंसर होगा rabbit, option A, option A होगा। ठीक है, which of the following helps in circulation of blood? Which among the following helps in circulation of blood? Option A erythrocytes, option B blood platelets, option C monocytes या फिर ऑप्शन डी लिम्फोसाइट्स। सोचिए क्या आंसर होगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी लिम्फोसाइट्स। ठीक है, जो कि ब्लड सर्कुलेशन में हेल्प करता है। अब इसके बारे में तो पता चल गया। अब एरिथ्रोसाइट्स, ब्लड प्लेटलेट्स या मोनोसाइट, ये क्या है, इन तीनों के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए इन तीनों के बारे में जान लेते हैं। Lymphocyte is a type of white blood cells in the vertebrate immune system. तो ये लिम्फोसाइट जो है ये डब्ल्यूबीसी का एक पार्ट है, is a type of white blood cell जो कि वर्टिब्रेट्स में मिलते हैं। ठीक है, और ये इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। एरिथ्रोसाइट क्या है? Erythrocyte contains the pigment haemoglobin, haemoglobin which imparts the red colour to blood and transport oxygen and carbon dioxide and from the tissues, to and from the tissues. तो एरिथ्रोसाइट क्या करता है, वो हीमोग्लोबिन का पिगमेंट जो रेड, अ, कलर होता है ब्लड में उसको वो, अ, तैयार करने में, उसको प्रोडक्शन में वो हेल्प करता है एरिथ्रोसाइट्स। और क्या करता है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के टू एंड फ्रॉम को टिश्यूज में ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है, ठीक है। मोनोसाइट्स क्या है, monocytes are type of leukocytes और व्हाइट ब्लड सेल, ठीक है। डब्ल्यूबीसी का और एक नाम है वो है ल्यूकोसाइट, आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये भी एक ल्यूकोस डब्ल्यूबीसी का एक पार्ट है जो कि इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है। As a part of the vertebrate immune, uh, innate immune system, monocyte also influences the process of adaptive immunity. तो वह जैसे मैंने बताया था पहले कि मोनोसाइट्स भी एक डब्ल्यूबीसी का पार्ट है जो कि इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है। अब लिम्फोसाइट के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Lymphocyte is a type of white blood cell that is part of the immune system. There are two main types of lymphocytes, एक है B cells and T cells. The B cell produce antibodies that are used to attack invading bacteria, viruses and toxins, ठीक है। तो आपको याद रखना है क्योंकि ऐसा बी सेल का एक क्वेश्चन दिया गया था इसलिए मैंने ये ऐड कर दिया। तो लिम्फोसाइट क्या है, ये भी एक डब्ल्यूबीसी का पार्ट है जैसे कि पहले मैंने बताया था। और इसके दो पार्ट होते हैं, जब, अ, लिम्फोसाइट के भी दो पार्ट होते हैं, वो क्या क्या है, बी सेल और टी सेल। जो बी सेल है वो, वो टॉक्सिन्स जो भी है जो बॉडीज में एंटर करती है, बैक्टीरिया वायरसेस, उसको खत्म करने में एंटीबॉ-, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इन चीज़ों को याद रखिएगा, बायोलॉजी का इंपॉर्टेंट एक पार्ट है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which one of the following metals pollutes the air of city having large number of automobiles? Option A cadmium, option B chromium, option C lead या फिर ऑप्शन डी कॉपर। सोचिए क्या होगा इसका आंसर। इसका आंसर होगा option C lead. Important question है, याद रखिएगा इसको। Which of the following metals pollutes the air of city having large number of automobiles? ठीक है, किसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, पॉल्यूट, पॉल्यूशन बढ़ता है, तो वो है लेड, ठीक है। दोस्तों याद होगा इटाई इटाई आपको बहुत सारे क्वेश्चंस में से क्वेश्चन दिए जाते हैं, इटाई इटाई, तो वो किससे होता है, वो is caused by the cadmium exposure, ठीक है, वो कैडमियम से होता है। तो ऐसा ही कुछ, अ, एक क्वेश्चन मैंने लास्ट General Science के एक, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मैंने ऐड किया है। साथ ही साथ आपने अगर RRB का जो मैंने Part 1 जो ऐड किया उसमें भी एक Science का क्वेश्चन है, उसमें भी यही इसी रिलेटेड एक क्वेश्चन ऐड किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप जाके उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिएगा इटाई इटाई जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आउच आउच भी कहा जाता है। ये एक जापानीज डिजीज है और इसी किससे होता है, ये कैडमियम से होता है, ठीक है। चलिए Pituitary gland is located in, pituitary कहाँ मिलता है? ब्रेन, किडनी, लीवर या फिर इंटेस्टाइन। सोचिए क्या होगा आंसर। बहुत ही बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, बताइए पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ होगा? ये होगा option A, brain, option A brain में मिलता है, ठीक है। अब ऐसे जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, हार्मोनल जो ग्लैंड्स हैं, उससे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और उनको पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर एक चार्ट दिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, है ना, यहाँ पर एक चार्ट है, आप इस चार्ट को फॉलो कीजिए। यहाँ पर मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट कुछ, अ, पोर्शंस ऐड कर दिए हैं, आप इनको पढ़िए, बस वही काफ़ी है। यहाँ पर देखिए मैंने, अ, हाइपोथैलेमस में दिया है पिट्यूटरी ग्लैंड, ये कहाँ, अ, इसका टारगेट ऑर्गन क्या है, ठीक है, इसका मेजर फंक्शन भी दिए गए हैं, तो आप इनको याद रखिएगा, ठीक है। टारगेट ऑर्गन पूछा जाता है, साथ ही साथ उसके मेजर फंक्शंस भी पूछे जाते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि एफ एस एच है जिसमें ओवर टेस्टिस है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। लेडिग सेल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थायराइड ग्लैंड का भी पूछते हैं, ठीक है। प्रोलैक्टिन बहुत इंपॉर्टेंट है, किससे जाता है? ये मेमोरी ग्लैंड में होता है, मिल्क सिक्रेशन में हेल्प करता है। ये इंपॉर्टेंट कुछ ऐसे, अ, हार्मोन्स है जो कि बहुत बार रिपीट किया, रिपीट करते हैं। आपने अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कोई भी एग्जाम्स का हो, या चाहे वो State PSC का हो, SSC का हो, RRB का हो, कोई भी स्टेट, अ, एग्जाम्स का हो, competitive एग्जाम्स में आप देखिएगा तो उसमें ये पोर्शन आपको मिल जाएगा। और, अ, कोई भी आपको अगर गूगल में सर्च कीजिएगा तो ये चार्ट मिल जाएगा, मैंने तो दे दिया है। और कोई भी आपका टेंथ के भी बोर्ड का एक माध्यमिक जो है, टेंथ का एक कोई भी बुक होगा उसमें भी आपको इस चैप्टर, अ, एंडोक्राइन का मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो वहीं भी पढ़ सकते हैं। तो कुछ ऐसे मैंने चार्ट ऐड किए हैं, अ, अब इस चार्ट को पढ़िए तो भी काफ़ी होगा, आपको बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यही बहुत है। अ, यहाँ पर देखिए एडीएच जो एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीटोसिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन है जो कि रिपीट होते हैं, मैं आपको बस एक बार बता दे रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं। इंसुलिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ग्लूकागोन आ जाता है कभी-कभी, लेकिन इंसुलिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन हैं जो रिपीट हुए हैं और बहुत बार रिपी-, अ, आए हैं, तो उसको याद रखिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए कुछ क्वेश्चन हैं मैंने ऐड किए हैं, अ, जो चार्ट हैं उसमें से एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन ये आते हैं जाते हैं, बहुत बार रिपीट हुए हैं, ठीक है, तो याद कीजिएगा इसको। यहाँ पर भी एक है, देखिए टेस्टोस्टेरोन है ना, इंपॉर्टेंट है, प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन इंपॉर्टेंट है, किससे है, किसमें हेल्प करता है, मेंटेनेंस ऑफ प्रेगनेंसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Testosterone reproductive development also has effects on behaviour, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इन दोनों को याद रखिएगा, प्रोजेस्ट्रॉन एंड एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
Which, uh, sorry, when the speed of a car, when the speed of a car is, <clears throat> is double, then what will be the braking force of the car to stop it in the same distance? Option A 4 times, option B 2 times, option C half या फिर ऑप्शन डी 1/4। तो सोचिए क्या होगा answer. When the speed of a car is double, तो speed of the car is double कहा गया है, ठीक है। बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो चलो इससे, इससे पहले सॉल्व कर लेते हैं इसको कि स्पीड ऑफ द कार को डबल किया गया है, उसके साथ कहा गया है कि what will be the braking force of the car to stop it in the same distance. एक ही डिस्टेंस में अगर स्पीड को डबल किया गया, अगर मैं मानूं कि स्पीड को डबल किया गया टू डी, अगर इसको मैं मानूं, मान के चलूं, तो अगर स्पी-, स्पीड डबल किया गया तो इसका जो ब्रेकिंग फोर्स होगा तो उसका क्या होगा। तो अगर स्पीड को डबल किया गया तो उसका काइनेटिक जो एनर्जी, एनर्जी है उसको वो 4 टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा, 4 टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा। अगर स्पीड को डबल किया गया तो उसका काइनेटिक एनर्जी जो है वो भी डबल हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी जो है वो भी डबल हो जाएगा, मतलब इससे डबल हो जाएगा, मतलब 4 टाइम्स हो जाएगा। तो ब्रेकिंग फोर्स भी आपका 4 टाइम ही लगेगा, ठीक है। तो ब्रेकिंग फोर्स भी क्या होगा, 4 टाइम्स लगेगा। तो इसका आंसर क्या होगा, 4 टाइम्स, ठीक है। आंसर ऑप्शन है 4 टाइम्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप भूलिएगा मत, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अ, बस ये कॉमन, अ, जो सेंस है उस, उसमें है, आपको बस सब पता होता है, लेकिन ये काइनेटिक एनर्जी इसको थोड़ा पढ़ लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए इसको मैंने एक्सप्लेन भी किया है। अ, if velocity is double, the kinetic energy is 4 times bigger, the braking force will be, will have to be 4 times greater to stop the car in the same distance. तो वही है मैंने कहा था, जैसे अगर वेलोसिटी को, अगर, अ, स्पीड को डब-, अ, डबल कर दिया जाता है तो काइनेटिक एनर्जी भी डबल हो, फोर, फोर टाइम्स ज़्यादा हो जाता है, डबल हो जाता है। अगर दो, अगर स्पीड डबल है तो काइनेटिक एनर्जी उससे डबल हो जाता है, मतलब 2 का ज़्यादा हो जाता है, 4 हो जाता है। और उसका ब्रेकिंग फोर्स भी उतना ही प्रेशर लगता है तो वो भी डबल हो जाता है और 4 टाइम्स हो जाता है, ठीक है। तो यही है इसका explanation. What is the limit of MGDL of blood sugar in normal person at the time of fast? इसका आंसर क्या होगा बताइए। 40 to 60, 120 to 150, 70 to 100 या फिर 160 to 200। सोचिए आंसर क्या होगा। ब्लड शुगर कहा गया है जो कि नॉर्मल पर्सन में क्या होना चाहिए, बस आपको भूलना नहीं है, ये फास्ट, ये फास्टिंग, ये जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 70 टू 100, ठीक है। कई लोग 160 टू 200 कर रहे हैं तो वो गलत होगा, ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा मैं बताता हूं आपको।
Normal human glucose blood test result should be 70 to 100 before meals, ये आपको याद रखना है, and less than one ten, one eighty M G D L after meals, ठीक है, ये आपको याद रखना है। एक है बिफोर मील्स 70 टू 100 और एक है आफ्टर मील्स 180, ठीक है, एक खाने से पहले एक खाने के बाद, दोनों का डिफरेंस है। तो फास्टिंग किया गया मतलब व्रत, जब व्रत जो रखा हो, रखा होता है लोगों ने, उसमें खाली पेट में बिफोर मील्स 70 टू 100 रहता है ग्लूकोज का जो ब्लड टेस्ट होता है, ठीक है, लेवल जो है वो 70 टू 100 रहता है, लेकिन आफ्टर मील्स खाने के बाद उसका जो होना चाहिए वो है 180, यही नॉर्मल है, ठीक है। चलिए, Which among the following waves is used for communication by artificial satellites? Option A microwaves, option B radio waves, option C AM या फिर option D frequency of 101 series. सोचिए क्या आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा, सोचिए, माइक्रोवेव्स। इसका आंसर होगा माइक्रोवेव्स। चलिए इसको जान लेते हैं। तो एएम का जो है वो उसका फुल फॉर्म हम जान लेते हैं, एएम का फुल फॉर्म जान लेते हैं। चलिए, amplitude modulation is a amplitude modulation is a modulation technique used for electronic communication, most commonly for transmitting messages with radio carrier waves. ठीक है, तो एएम के फॉर्मूला को मैंने, एएम का जो डिटेल है वो मैंने बता दिया कि एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन होता है एएम का फुल फॉर्म, जो कि हेल्प करता है किसमें, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में हेल्प करता है, जो कि रेडियो कैरियर वेव्स के हेल्प करता है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट में चलते हैं। The pollination of maize takes place by self pollination, pollination by insects, pollination by air या फिर पॉलिनेशन बाय रेन। सोचिए क्या आंसर होगा। मेज जो है वो भुट्टा होता है, उसका हिंदी का जो, अ, मतलब है वो है भुट्टा। तो सोचिए क्या आंसर होगा। इसका आंसर होगा option C, pollination by air और पॉलिनेशन बाय विंड, एक ही बात है। ठीक है, चलिए next, what is the chemical name of baking soda? Sodium carbonate, sodium bicarbonate, sodium nitrite, sodium nitrate.
क्या होगा सोचिए आंसर, केमिकल नेम क्या होगा? सोडियम बाइकार्बोनेट। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हो चुका है, सभी को पता भी है ये आंसर। तो इसका बेकिंग सोडा है सोडियम बाइकार्बोनेट। ये मैं क्वेश्चन मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि आपको याद रखना है कि कई लोग सिंपल क्वेश्चन बहुत गलत करके आते हैं, तो आपको वो जो इजी क्वेश्चन है उसको गलत नहीं करना है। जो टफ क्वेश्चन है वो आप ही को नहीं, बहुत लोगों को नहीं आएगा, तो उसकी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन जो इजी क्वेश्चन है उसको आप अगर गलत करके आते हैं तो मार्क्स कम हो जाते हैं। तो आपको याद रखना है कि गलत क्वेश्चन जो है, सॉरी, जो, अ, इजी क्वेश्चन है उसको गलत नहीं करना है, उसको करेक्ट करना है। अगर आप छोटी-छोटी गलतियां करके आएंगे तो आपके मार्क्स वैसे ही कम हो जाएंगे और कट ऑफ वैसे भी बढ़ रहा है और 2021 में भी शायद कट ऑफ हाई रहे। इस साल तो हाई है, लास्ट ईयर इतना हाई नहीं था, इस साल हाई कर दिया गया है। अब इस कोरोना के वजह से लास्ट, अ, सॉरी, नेक्स्ट ईयर भी, अ, हाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इजी क्वेश्चन है उनको गलत बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, which among the following elements increases the absorption of water and calcium in plants? Manganese, boron, copper या फिर मॉलिब्डेनम। सोचिए क्या आंसर होगा। Absorption of water and calcium in plants क्या होगा सोचिए। आंसर होगा ऑप्शन बी बोरॉन, ठीक है, ऑप्शन बी बोरॉन। अब बोरॉन के बारे में तो जान लिया, तो मैंगनीज किस प्लांट्स में किसके लिए हेल्प करता है, कॉपर किसमें हेल्प करता है और मॉलिब्डेनम किसमें हेल्प करता है, ये जानना बहुत जरूरी है। Absorption of water and calcium plants में तो बोरॉन हेल्प करता है, लेकिन बाकी का फंक्शंस क्या है इनको जानने के लिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। Molybdenum is an essential component in two enzymes that convert nitrate into nitrite, a toxic form of nitrogen, and then into ammonia before it is used to synthesize amino acid within the plant. It is also needed by symbiotic nitrogen fixing bacteria in leguminous, sorry, legumes to fix atmospheric nitrogen. तो मॉलिब्डेनम क्या है, ये नाइट्रेट को नाइट्राइट में करता है, फिर उसको कन्वर्ट करके अमोनिया में लेके आता है, जिससे अमाइनो एसिड जो है उसको सिंथेसाइज करता है और उससे नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया बनाता है, ठीक है। तो मॉलिब्डेनम का हेल्प से क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो लेगुमिनस जो प्लांट्स होते हैं उसमें वो हेल्प करता है, जिससे एटमॉस्फेयर से डायरेक्ट नाइट्रोजन खींच लेता है, एब्जॉर्ब करता है। मैंगनीज का क्या फंक्शन है? Manganese is a used in plants and major contributor to various biological systems including photosynthesis, respiration and nitrogen assimilation, ठीक है। तो वो भी, अ, मैंगनीज किसमें हेल्प करता है, वो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, रेस्पिरेशन और नाइट्रोजन एसिमिलेशन में हेल्प करता है। नेक्स्ट है copper. Copper activates some enzymes in plants. It also required in the process of photosynthesis.
essential in plant respiration and assist in plant metabolism of carbohydrate, carbohydrate and proteins. Copper also serves to invest, sorry, intensify flavor and color in vegetables, color in flowers. तो और किसमें हेल्प करता है ये? ये फोटोसिंथेसिस में तो हेल्प करता है, या रेस्पिरेशन में भी, सॉरी, अ, कार्बोहाइड्रेट जो और प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में भी हेल्प करता है, हेल्प करता है, एंजाइम के सिक्रेशन में भी एक्टिवेट करने में भी हेल्प करता है, और साथ-साथ जो फ्लेवर है और कलर जो वेजिटेबल्स का, फ्लावर्स का, उसको भी एक्टिवेट करने में हेल्प करता है, ठीक है, उसको इंटेंसिफाई करने में हेल्प करता है। तो आपको याद रखना है। Why radiologists do not take direct X-ray photographs of intestine? Intestines are affected by the direct exposure to X-rays. X-rays cannot cross intestine. X-rays are not able to capture clear picture. Even short exposure of X-rays causes cancer in intestine. सोचिए क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा X-rays are not able to capture clear picture. ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इसको penicillin is extracted from yeast, algae, fungus या फिर लीच। सोचिए क्या आंसर होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा option C fungus, option C fungus. ठीक है, अब इसके बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। इन 1928 एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, at Saint Mary's Hospital London, London, Alexander Fleming, Alexander Fleming discovered penicillin. This discovered, this, sorry, this discovery to the introduction of antibiotics that greatly reduced the number of deaths from infection. तो एंटीबायोटिक्स के प्रोडक्शन में हेल्प करता है ये। तो पेनिसिलिन क्या है? एक एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक के बारे में मैंने पहले ही बता दिया। एंटीबायोटिक क्या है? To it helps to kill, to prevent bacteria, viruses and other germs. ठीक है, चलिए next. Which is the effect of antigen in an ill person? It increases the production of WBC, it increases the production of antibiotics, it increases the production of anti-serum against bacteria, या फिर it prevents the growth of bacteria. बताइए क्या होगा? एंटीजन किसमें हेल्प करता है? Antigen in an ill person, ठीक है, जो इल पर्सन है, बीमार जो है, उनमें एंटीजन क्या इफेक्ट करता है? उसमें क्या करता है? It increases the production of antibiotics. ठीक है, it increases the production of antibiotics. और एंटीबायोटिक्स क्या करता है आपको पता ही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
What is the name of that system which uses radioactivity to decide the period of materials of prehistone period? Radio date, uh, radium dating, uranium dating, carbon dating या फिर ड्यूटेरियम डेटिंग। सोचिए क्या आंसर होगा। इसका आंसर होगा carbon dating, option C, carbon dating, option C. ठीक है, थोड़ा और इसके बारे में जान लेते हैं। Radiocarbon dating, usually referred to as simply carbon dating, is a radiometric dating method that uses the naturally occurring radioisotope carbon 14, 14C to estimate the age of carbon bearing materials up to about 58,000 to 62,000 years. ठीक है, 58,000 to 68,000 years, sorry 62,000 years. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, इस कार्बन कौन सा कार्बन यूज करता है, ये कार्बन सी फोर्टीन। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which among the following is a fundamental quantity? Volume, time, velocity या फिर फोर्स। सोचिए क्या आंसर होगा। फंडामेंटल क्वांटिटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पहले भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, टाइम। ठीक है, वैसे दोस्तों सात फंडामेंटल क्वांटिटीज होते हैं, चलिए उनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। There are seven fundamental qual-, uh, physical quantities that are measured in base or physical fundamental units: length, mass, time, electric current, temperature, amount, substance, amount of substance and luminous intensity. तो ये सात, अ, फंडामेंटल जो क्वांटिटीज हैं, जिनमें से टाइम का एक क्वेश्चन हमने इसके, इसके पहले जो स्लाइड है उसको सॉल्व किया। ठीक है, आपको याद रखना है ये सातों। Which of the following is used as a lubricant in heavy machines? Bauxite, sulfur, phosphorus, graphite. क्या होगा आंसर सोचिए। आंसर होगा ग्रेफाइट, ऑप्शन डी ग्रेफाइट। तो लुब्रिकेंट इन हेवी मशीन्स किस के लिए कौन सा यूजफुल है, वो है ग्रेफाइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। An atomic pile is used for producing X-rays, conducting nuclear fission, conducting thermonuclear fusion या फिर एक्सेलरेटिंग एटम्स। क्या होगा बताइए, सोचिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा कंडक्टिंग न्यूक्लियर फिशन। इसको याद रखिएगा, कंडक्टिंग न्यूक्लियर फिशन। ठीक है, चलिए इसको थोड़ा सा और जान लेते हैं कि न्यूक्लियर फिशन के बारे में और न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में, इन दोनों के बारे में डिटेल्स में जानते हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में। उससे पहले एटॉमिक पाइल क्या होता है उसको पहले जान लेते हैं। Atomic pile is a nuclear reactor that uses control nuclear fission to generate energy. The most common reactors consist of large assembly of graphite and allotrope of carbon blocks having rods of uranium metal. तो ये होता है एटॉमिक पाइल, जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर, अ, में हेल्प होता है, का, का यूजेस होता है, ठीक है। ये होता है एटॉमिक पाइल। अब जानना है बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन कि न्यूक्लियर फिशन और न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूजन इन दोनों में डिफरेंस। चलिए देखिए, मैंने यहाँ पर एक चार्ट बना दिया है, आप देख सकते हैं। न्यूक्लियर जो, अ, फिशन है उसमें क्या है, fission is defined as the splitting of nucleus into two daughter nuclei. और फ्यूजन क्या है, fusion is defined as the combining of two lighter nuclei into heavier one. Example जैसे एटम बम, और इसका है एग्जाम्पल सन। जो न्यूक्लियर फिशन है उसकी एनर्जी कंपेरेटिवली न्यूक्लियर फ्यूजन से कम होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन की एनर्जी ज़्यादा होती है क्योंकि इसमें दो लाइटर न्यूक्लियाई कंबाइन होकर हेवियर वन बनाता है, एक बड़ा वन बनता है, ठीक है। और <clears throat> न्यूक्लियर फिशन में डिवाइड हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है न्यूक्लियस। तो एटम बम उसका एग्जाम्पल है एक तो, और न्यूक्लियर फिशन का एग्जाम्पल है सन, जो कि, अ, जिसमें हेवी एनर्जी, अ, जो प्रोडक्शन होता है, हाई एनर्जी बहुत प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो आपको याद रखना न्यूक्लियर फिशन जो है उसका एग्जाम्पल और न्यूक्लियर फिशन का एग्जाम्पल ये, और यही दोनों एग्जाम्पल्स आते हैं कि sun as an example of nuclear fusion और न्यूक्लियर फिशन, ठीक है। और एटम बम का भी यही आता है, तो आपको याद रखना है ये क्वेश्चंस, और साथ ही साथ आपको ये याद रखना है कि फ्यूजन में एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है। चलिए next, cement is made hard with dehydration, hydration and dissociation of water, dissociation of water और पॉलीमराइजेशन। तो क्या होगा, cement is made of hard with, answer बताइए क्या होगा, सोचिए। इसका आंसर होगा hydration and dissociation of water, ठीक है। सीमेंट के रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं, मैं आपको वो भी बता देता हूँ। Cement is a mixture of calcium silicates and aluminates, ये आपको याद रखना है। और जो क्वेश्चंस रिपीट होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। It is prepared from mixture of elements that are natural material such as limestone, clay and sand, ठीक है। ये तीनों आपको याद रखने हैं, यही क्वेश्चन आता है RRB में भी लास्ट ईयर शायद यही क्वेश्चन एक आया था, किसी शिफ्ट में यही आया था, लाइमस्टोन, क्ले एंड सैंड, ये आपको याद रखना है। चलिए, What happens when chemical bond is formed? Energy is always pro-, absorbed, energy is always released, more energy is released than is absorbed, energy is neither released nor absorbed. तो सोचिए क्या होगा आंसर, थोड़ा टफ है question. Energy is always absorbed, यही होगा इसका आंसर, ठीक है।
चलिए, the dimension of which of the following is the same as that of impulse? Volume, momentum, torque and change in rate of momentum. सोचिए क्या होगा आंसर जिसका डायमेंशन सेम होगा इंपल्स के साथ, तो इसका आंसर होगा option B momentum, option B momentum. तो अब मोमेंटम और change in the rate of momentum, इसके डिफरेंस में हम जान लेते हैं। पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे थोड़ा सा, उसके बाद impulse has same units and dimension M L T one as momentum, ठीक है। तो एम एल टी ऐसे जो डायमेंशन है वो आपको याद रखने हैं। उनको याद रखने के लिए आपको थोड़ा चार्ट भी पढ़ना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि जो नॉन साइंस वाले हैं, जो नहीं है साइंस बैकग्राउंड वाले नहीं हैं, उनको अगर लगता है कि इसको याद रखने में थोड़ी प्रॉब्लम है तो वो छोड़ भी सकते हैं क्वेश्चन। लेकिन अगर आपको ऐसे क्वेश्चन मिल जाएं जो रिपीट हो रहे हैं, मैं तो ये कहूँगा कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जितने भी हैं उनको आप एक बार देख लीजिए। अगर ऐसे क्वेश्चन मिले तो याद कर लीजिए, अगर कॉमन मिल जाए तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब एक और पढ़ लेते हैं कि मोमेंटम और rate in change of momentum में क्या है। Change in momentum of a body is defined as the change in product of mass and velocity of the body. Change in product of mass and velocity of the body. Rate in change in momentum of a body is equal to the product of mass of an object and acceleration produced in it due to force acting on body, provided that the mass of the object remains constant. ठीक है, तो यही डिफरेंस है, जो प्रोडक्ट है मास और वेलोसिटी का, और दूसरा है is equal to the product of mass of an object and acceleration produced in it. ठीक है, जिसमें मास जो है वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है, वो चेंज नहीं होता है। तो ये डिफरेंस है। Why the needle of an iron swims on water surface when it is kept gently? It will remain under the water when it will displace more water than its weight. The density of needle is less than that of water due to surface tension या फिर due to its shape. तो सोचिए क्या होगा, नीडल जो है वो स्विम क्यों करता है, तैरता क्यों है वाटर सरफेस में, तो उसका रीजन है due to surface tension. Important question है, आपको याद रखना है, ये है ड्यू टू सरफेस टेंशन। अब सरफेस टेंशन के बारे में हम जान लेते हैं। चलिए, surface tension is tendency of liquid surfaces to shrink into minimum surface area possible. Surface tension allows insects, water striders, usually denser than water, to float and slide on a water surface. तो सरफेस टेंशन के वजह से ये होता है। सरफेस टेंशन क्या होता है, ये मिनिमम सरफेस लेता है, जिसके वजह से जो <clears throat> इंसेक्ट है या फिर जो भी ऐसे अपने हमारे जो क्वेश्चन में था जो कि सुई थी, वो भी स्विम करती है, है ना, तैरती है। तो किसके वजह से, वो सरफेस टेंशन की वजह से। तो वाटर स्ट्राइडर्स है जो मैंने बताया यहाँ पर, जो वो इंसेक्ट है उसका देख लेते हैं, कुछ इस तरह का होता है वो।
ठीक है, तो इसीलिए देखिए ये स्विम करता है, इसी वजह से ये स्विम करता है वाटर में, पानी में स्विम करता है, ठीक है, ड्यू टू सरफेस टेंशन। चलिए नेक्स्ट। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। RRB NTPC 2019 2020 जो कि, अ, फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को स्टार्ट होने जा रहा है, उसका जनरल अवेयरनेस का मैं Part 2 बहुत जल्द लेके आऊँगा। उसका Part 1 मैंने ऐड कर दिया है, अपलोड कर दिया है, आप लोग अगर नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए। और उसका डिस्क्रिप्शन में मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है। और वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग होगा, तो उसको आप ज़रूर देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जितने भी हम सॉल्व करते हैं और जितने भी आरआरसी के भी हो या फिर आरआरबी के हो, जो भी क्वेश्चन हो, अ, या फिर वो ग्रुप डी का हो या फिर ग्रुप सी का हो या फिर टेक्निकल का जितने भी जीके के क्वेश्चन हैं, उनको रिलेटेड हम पूरा टॉप, पूरा एक वीडियो बनाते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। ठीक इसी तरह के, इसी तरह सॉल्व करते हैं। साइंस जो भी क्वेश्चन है उसको डायग्राम के साथ सॉल्व करते हैं ताकि आपको समझ में अच्छे से आ सके। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। अ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो LIKE SHARE SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। और आपके जितने भी क्वेरीज हैं वो हमें इस, अ, वीडियो में, अब जितने भी आपको क्वेश्चन जो भी पसंद आए या फिर जो भी आपको लगे कि गलत है, जो भी आपके क्वेरीज हैं, जो भी आपको लगे, अगर आपको पसंद आए तो भी हमें, अ, या फिर नहीं आए तो भी हमें बताइएगा। हमें कमेंट सेक्शन में हमें, अ, लिखिए जो भी आपको पसंद आता है, नहीं आता है, और कोई भी कुछ भी क्वेरी हो तो भी बताइए। और आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक का जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आपको पर्सनल कोई क्वेरी है तो आप फेसबुक पे पेज में जाके LearnAbility के जो पेज है उसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, आप जाके उसको देख लीजिए और वहाँ पर क्लिक कीजिए और उसमें आपको फ़ोन नंबर भी मिल जाएगा व्हाट्सएप का। आप वहाँ पर भी पर्सनली मैं व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि हमारा कोई भी जो फैकल्टी है वो आपको अप्रोच कर सके और आपकी जो क्वेरीज है वो आपको क्वेरीज को, अ, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद हम हमारे साथ बनने के लिए।